नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के अपने YouTube channel stock market adda में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले काफ़ी ज़बरदस्त स्टॉक के बारे में, क्योंकि देखिए इस पर्टिकुलर स्टॉक का बिजनेस सिर्फ India में नहीं बल्कि US, UK, Philippines इन सारे देशों में माना जाता है। मतलब ओवरऑल बात करें Company की तो एक Global Provider है Company नज़र आती है। इतना ही नहीं, स्टॉक की अगर आप प्राइस मुझसे पूछोगे तो आपको यकीन नहीं होगा, स्टॉक सिर्फ और सिर्फ बत्तीस रुपये के आसपास चल रहा है। मतलब ऑब्वियस सी बात है, काफ़ी बढ़िया वैल्यू में, काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यू में ये स्टॉक नज़र आ रहा है। और उससे भी बढ़िया बात यह है कि Company के ऊपर कर्जा ना के बराबर है। मतलब ऐसा नहीं कि Company Debt फ्री है, लेकिन जो कर्जा आपको देखने को मिलेगा Company के ओवरऑल प्रॉफिट के, Company के फंडामेंटल्स को देखने के बाद, तो वो कर्जा एक हिसाब से ना के बराबर ही है। मतलब Company कहीं ना कहीं काफ़ी बढ़िया आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। और कहीं ना कहीं सारे अगर पैरामीटर्स को आप चेक करोगे तो ये स्टॉक कहीं ना कहीं multibagger stock बनने का पूरा पूरा दमखम भी रखता है। तो अभी कौन सा है ये स्टॉक और क्या है स्टॉक का नाम, एक एक करके हम सारी बातें एकदम डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। रिक्वेस्ट आप लोगों से बस एक ही है, हो सके तो इस Video के साथ आप अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों अभी स्टॉक का नाम आपके स्क्रीन के सामने आ चुका है और स्टॉक का नाम है फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशन लिमिटेड करके। और बात करेंगे इसकी आज की, मतलब 8 मई की, 8 मई 2020 की मार्केट क्लोजिंग प्राइस की, तो वो निकल कर आती है तकरीबन बत्तीस रुपये साठ पैसे के आसपास। मुझे पता है आप लोग सोचेंगे यहाँ पे सब कुछ जीरो क्यों देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे ये इसलिए जीरो देखने को मिल रहा है, जो भी इसकी कल की मार्केट क्लोजिंग प्राइस थी उसी प्राइस में इसमें फिर से आज क्लोज किया है। इसी की वजह से चार्ट भी आपको एकदम ब्लैक कलर का देखने को मिल रहा है, मतलब ना ही ग्रीन और ना ही ब्लैक। जब मार्केट में स्टॉक प्रीवियस डे की मार्केट क्लोजिंग प्राइस में क्लोज होता है तब आपको इसी प्रकार का चार्ट पैटर्न देखने को मिलता है और इसी प्रकार के मोमेंटम आपको देखने को मिलते हैं। तो फिलहाल हम बात करेंगे इस स्टॉक के कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स की। मतलब बहुत लोगों को समझ में सबसे पहले ये लेना पड़ेगा कि स्टॉक कौन से सेक्टर को बिलोंग करता है। तो आप इसको IT या सॉफ्टवेयर सेक्टर से डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो। अभी एक्चुअली Company करती क्या है वो भी जल्दी से आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो मैंने इस पर्टिकुलर Company के बारे में, मतलब इस स्टॉक के बारे में कुछ डिटेल्स मैंने आपके सामने ओपन करके रखे। तो जैसे कि आप नीचे पढ़ सकते हो, ये Company जो है ये Company पूरी तरीके से ओन करके रखी है। उस ग्रुप का नाम है संजय गोने का ग्रुप करके। और यहाँ पे बात करें इस Company की तो आप देख सकते हो first source provides business process management कौन कौन से सेक्टर में, in the banking and financial services, customer services, telecom and media and health care sector. तो ऑब्वियस सी बात है काफ़ी अलग अलग और इंपॉर्टेंट सेक्टर को इन्होंने ऑलरेडी पहले से पकड़ के रखा है। इतने नहीं, अगर हम बात करें its clients include financial services, telecommunications and health care companies. तो ये अपने आप में काफ़ी बढ़िया और पॉजिटिव बात यहाँ पे मानी जाएगी। और जैसे कि मैं कह रहा था Company एक ग्लोबल लेवल की है, तो यहाँ पे आप नीचे पढ़ सकते हो first source has operations in India, US, UK and the Philippines. तो अपने आप में ये भी बात इस Company के बारे में काफ़ी बढ़िया तो I think मानी जानी चाहिए। इसके अलावा बात करें Company का एकदम डिटेल में, तो देखिए Video पॉज करके आप आराम से ये सारी डिटेल्स यहाँ पे आप पढ़ने की कोशिश कर सकते हो।
तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं और इस पर्टिकुलर स्टॉक का हाल फिलहाल का और लॉन्ग टर्म का परफॉर्मेंस कैसा नजर आता है वो भी एक बार देख लेते हैं। तो बात करेंगे सबसे पहले एक हफ्ते की, तो आप देख सकते हो एक हफ्ते में स्टॉक का परफॉर्मेंस थोड़ा खराब आपको देखने को मिलेगा और तकरीबन साढ़े तीन से चार परसेंट के आसपास की गिरावट एक हफ्ते में स्टॉक में आपको देखने को मिल रही है। अगर हम बात करें एक महीने की, तो एक महीने में स्टॉक में तकरीबन थोड़ी सी गिरावट आपको देखने को मिलेगी। एकदम ध्यान से देखोगे तो सिर्फ डेढ़ परसेंट के आसपास की गिरावट एक महीने में आपको स्टॉक में देखने को मिल रही है। छः महीने की बात करें तो पैटर्न आपके सामने आ चुका है और बात करें जब तक रिटर्न्स की, तो छः महीने में तकरीबन साढ़े पच्चीस से छब्बीस परसेंट की गिरावट आपको यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। वाई टी डी की बात करें, इसका मतलब होता है ईयर टिल डेट, यानी एक जनवरी 2020 से लेके आज के दिन तक का परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गिरावट आपको देखने को मिल रही है तकरीबन इक्कीस परसेंट के आसपास नेगेटिव। एक साल की जब तक बात करें तो एक साल का पैटर्न भी दोस्तों यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली आपको खराब ही थोड़ा देखने को मिलेगा। कोरोना वायरस के आने के बाद तो पैटर्न बहुत ज़्यादा खराब हो चुका है और रिटर्न्स की प्रोफाइल भी आपको उसी की वजह से काफ़ी बड़ी वाली गिरावट की देखने को मिल रही है, तकरीबन पैंतीस परसेंट के आसपास की गिरावट। पाँच साल की जब तक बात करें तो आप देख सकते हो पाँच साल में इसका पैटर्न काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। देखिए जैसे कि मैंने कहा कंपनी एक्चुअली में काफ़ी बढ़िया लग रही है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोरोना वायरस के आने के बाद कंपनी का बिजनेस, मतलब सारे कंपनी का बिजनेस काफ़ी डाउन हो चुका है, काफ़ी निगेटिव इंपैक्ट भी पड़ चुका है, जिसमें ये भी कंपनी शामिल है। लेकिन जहाँ तक बात करें अभी इसके पाँच साल के परफॉर्मेंस की, तो देखिए पाँच साल का पहला पैटर्न काफ़ी अच्छा था, लेकिन यहाँ पे दो हज़ार उन्नीस के मतलब दो हज़ार उन्नीस का साल शुरू होने से पहले कंपनी में जो गिरावट आप देखने को मिल रही है स्टॉक में, वो अभी थोड़ी और बढ़ती हुई नजर आ रही है। इसी की वजह से पैटर्न के जो रिटर्न्स आपको देखने को मिल रहे हैं वो बहुत ज़्यादा आपको देखने को यहाँ पे नहीं नजर आते, जो है सिर्फ और सिर्फ चार से साढ़े चार परसेंट के आसपास के। अगर हम बात करें अभी स्टॉक के लॉन्ग टर्म के परफॉर्मेंस के बारे में, तो देखिए लॉन्ग टर्म का परफॉर्मेंस भी आपको बहुत ज़्यादा अच्छा देखने को नहीं मिलेगा। और जब तक बात करें अभी इसकी रिटर्न्स की प्रोफाइल की, तो वो निकल कर आती है तकरीबन साठ परसेंट के आसपास निगेटिव। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं एनएसई की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। आप पढ़ सकते हो स्टॉक का नाम फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशन लिमिटेड करके। आज की तारीख, आज की मार्केट क्लोजिंग प्राइस आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। और यहाँ पे आप देख सकते हो आपको कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है, सब कुछ जीरो जीरो देखने को मिल रहा है। और जैसे कि मैंने कहा जब भी पर्टिकुलर स्टॉक पिछले दिन की जो मार्केट क्लोजिंग प्राइस होती है उस पर जब क्लोज होता है तो आपको सब कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है। तो बात करेंगे अभी सबसे पहले इसमें होती हो चुकी हुई डिलीवरी की, तो आप देख सकते हो आज की तारीख और पंद्रह आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। पंद्रह का मतलब होता है आज दोपहर के तीन बजे तक का डेटा जो भी अवेलेबल है मैं वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो वॉल्यूम की बात करें, वॉल्यूम काफ़ी ठीक ठाक निकल कर आता है, तकरीबन चार लाख के आसपास का शेयर्स का। और डिलीवरी की बात करें तो डिलीवरी स्टॉक में काफ़ी बढ़िया उठाती हुई नजर आ रही है, जो है तकरीबन डेढ़ लाख के ऊपर के शेयर्स की। मतलब आज के दिन मार्केट बंद होने के आधे घंटे पहले तक forty four point nine eight मतलब पैंतालीस परसेंट की बहुत ही बढ़िया डिलीवरी आपको स्टॉक में उठाती हुई नजर आ रही है। तो ये तो बात हुई स्टॉक के कुछ इन्फॉर्मेशन की, कुछ इंपॉर्टेंस एक नंबर्स की। लेकिन अभी हम आगे बढ़ेंगे और कंपनी का एकदम डिटेल में फंडामेंटल की स्टडी करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक मेरा कॉन्फिडेंस हमेशा बढ़ाता है। तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम रोजाना शेयर मार्केट के बारे में वीडियो बनाकर आपको गाइड करने की कोशिश करते हैं। तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें।
तो दोस्तों भी आपके सामने ओपन हो चुका है इस कंपनी का वैल्यूएशन, फंडामेंटल्स आप जो चाहे कह सकते हो। और यहाँ पे हम चेक करेंगे स्टैंड अलोन नंबर्स और बात करेंगे सबसे पहले मार्केट कैप की। तो मार्केट कैप इस कंपनी का निकल कर आता है तकरीबन 2300 करोड़ के आसपास का, मतलब अपने आप में एक छोटी सी स्मॉल कैप कंपनी नजर आती है। जब तक बात करें स्टॉक के पी की, तो स्टॉक का पी चल रहा है तकरीबन ग्यारह पॉइंट इकहत्तर के आसपास का और इंडस्ट्री पी निकल कर आता है तकरीबन आठ पॉइंट सोलह के आसपास का, ये आप नोट करके चले। उसके अलावा बात करें बुक वैल्यू की, तो बुक वैल्यू ठीक ठाक निकल कर आती है तकरीबन thirty two point seven one rupees के आसपास की। ईपीएस निकल कर आता है तकरीबन 2.84 के आसपास का। और डिविडेंड की बात करें तो कंपनी डिविडेंड भी डिक्लेयर करना पसंद करती है और ऐसा मान के आप चल सकते हो कंपनी हर साल अपने प्रॉफिट के ऊपर तकरीबन 20% का डिविडेंड डिक्लेयर करना पसंद करती है। इसके अलावा price to book value ratio की बात करें तो वो निकल कर आता है 1.01 का और फेस वैल्यू तो काफ़ी बढ़िया है जो है तकरीबन टेन रुपीज़ का। तो ये तो कंपनी के कुछ वैल्यूएशंस थे, कुछ फंडामेंटल्स थे। अभी हम आगे बढ़ेंगे और चेक करेंगे कंपनी की बैलेंस शीट। और जैसे कि मैं मैंने कहा कंपनी पर कर्जा है लेकिन ना के बराबर है, तो उसका प्रूफ भी अभी मैं आपको देने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले बात करें बैलेंस शीट आपके सामने ओपन हो चुकी है और यहाँ पे भी हम चेक करेंगे स्टैंड अलोन नंबर्स। मार्च 19 तक का जो भी डेटा अवेलेबल है मैं वही आपके साथ शेयर कर सकता हूँ, क्योंकि देखिए मार्च बीस का डेटा अब तक यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ है और मार्च अठारह की भी यहाँ पे हम बात जरूर करेंगे। तो बात करेंगे सबसे पहले कर्जे की, तो आप देख सकते हो सिर्फ और सिर्फ 3.49 करोड़ के आसपास का कर्जा इस कंपनी के ऊपर आपको देखने को मिल रहा है। कब तक? मार्च उन्नीस तक। लेकिन मार्च अठारह की बात करें तो अभी आप देख सकते हो कर्जा कितना था, कर्जा था तकरीबन सोलह पॉइंट पच्चीस करोड़ के आसपास का। यानी ऑब्वियस सी बात है मार्च अठारह के कंपेयर में आपको यहाँ पे कर्जा काफ़ी तेजी से कम होता हुआ नजर आ रहा है। तो अगर ऐसा ही चलता रहा तो आने वाले कुछ सालों में या फिर मार्च बीस का आंकड़ा जब अपडेट होगा उसके बाद आपको शायद से कंपनी डेट फ्री कंपनी बनती हुई भी नजर आ सकती है। इसके अलावा और एक अच्छी चीज़ की बात करें तो आप देख सकते हो इन्वेस्टमेंट्स, इन्वेस्टमेंट को एकदम ध्यान से रखोगे तो एक हज़ार दो सौ अठारह करोड़ के आसपास का इन्वेस्टमेंट दो हज़ार अठारह में था कंपनी का, जो दो हज़ार उन्नीस में बढ़कर हो चुका है तकरीबन एक हज़ार तीन सौ सोलह करोड़ के आसपास का। मतलब यहाँ पे भी कंपनी ने अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा के रखा है, तो इस बात को भी आप अच्छा खासा पॉजिटिव वे में लेके चल सकते हो। अभी देखिए जैसे कि मैंने कहा कंपनी के रिटर्न्स देखने के बाद बहुत लोगों को लगता होगा स्टॉक को जितना खास नजर नहीं आता, लेकिन सब कुछ कंपनी के रिटर्न के ऊपर अब आप इस पर डिपेंड नहीं रह सकते। कंपनी के फंडामेंटल्स कितने मजबूत है वही आपको सबसे पहले देखने पड़ेंगे। और फंडामेंटल्स में एक चीज़ और एक इंपॉर्टेंट होती है और वो क्या होती है, वो होती है Quarter के नतीजे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने कंसोलिडेटेड Quarter नंबर्स इस स्टॉक के ओपन करके रखे, लेकिन ये मार्च Quarter के नतीजे नहीं है, यहाँ पे मैं दिसंबर Quarter के नतीजे आपको बताने वाला हूँ। तो आप देख सकते हो सितंबर उन्नीस और दिसंबर उन्नीस यानी पिछले जो Quarter के नंबर्स थे अभी मैं आपके सामने यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ, क्योंकि अब तक इस Quarter के नतीजे इसके आए नहीं है। तो बात करेंगे सबसे पहले नेट सेल्स की, तो आप देख सकते हो 985 करोड़ से नेट सेल्स हो चुका था दिसंबर Quarter में तकरीबन एक हज़ार तिरपन करोड़ का, मतलब यहाँ पे ग्रोथ काफ़ी बड़ी वाली थी तकरीबन सेवन परसेंट पॉजिटिव। इसके बाद बात करेंगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो आप देख सकते हो एक सौ बत्तीस करोड़ से हो चुका था तकरीबन एक सौ करोड़ के आसपास का, मतलब यहाँ पे भी ग्रोथ काफ़ी बड़ी वाली थी, तकरीबन 26 परसेंट पॉजिटिव, काफ़ी बढ़िया ग्रोथ दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो आप देख सकते हो 67 करोड़ से हो चुका था 89 करोड़ के आसपास, मतलब यहाँ पे तकरीबन 33 परसेंट की शानदार ग्रोथ। और बात करेंगे फाइनल ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की तो आप देख सकते हो तेरह पॉइंट तिरसठ से हो चुका था पंद्रह पॉइंट पचानवे परसेंट का, मतलब यहाँ पे भी ग्रोथ है काफ़ी बड़ी वाली, तकरीबन अढ़ाई परसेंट पॉजिटिव। तो बात एकदम क्लियर है, कंपनी के जो पिछले दिसंबर Quarter के जो नतीजे थे वो काफ़ी बढ़िया थे। जब मार्च Quarter के नतीजे आएंगे वो भी काफ़ी आपको बढ़िया देखने को मिल सकते हैं, लेकिन जब जून Quarter के नतीजे आएंगे, मतलब नए साल के इस Quarter वन के नतीजे आएंगे, उस समय एक्चुअली आपको ज़रा ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि सभी को पता है मार्च के बाद के जो नतीजे आने वाले जून Quarter के, मतलब Quarter वन के, उन नतीजों में अच्छे अच्छे कंपनियों में भी काफ़ी बड़ा वाला लॉस आपको देखने को मिलने वाला है। तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इस स्टॉक का शेयर होल्डिंग पैटर्न। और यहाँ पे आप देख सकते हो मार्च 2020 का लेटेस्ट और अपडेटेड शेयर होल्डिंग पैटर्न मैं आपके सामने यहाँ पे रखने जा रहा हूँ। तो बात करेंगे सबसे पहले मेजोरिटी शेयर होल्डर्स की, तो आप देख सकते हो प्रमोटर्स का नाम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। प्लेज प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पे नन आपको देखने को मिलेगा, मतलब प्रमोटर ने अपना एक भी शेयर गिरवी नहीं रखा, ये भी अपने आप में काफ़ी बढ़िया बात। म्यूचुअल फंड की बात करें तो आप देख सकते हो सिर्फ चार म्यूचुअल फंड की स्कीम्स ने होल्डिंग बना कर रखी है। बहुत लोग सोचेंगे सिर्फ चार म्यूचुअल फंड की स्कीम से मतलब कंपनी कुछ खास नजर नहीं आती, लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट क्या है, ये चार नंबर देख के कुछ फायदा नहीं है। यहाँ पे ये नंबर देखो, यहाँ पे होल्डिंग कितनी की है वो इंपॉर्टेंट है। होल्डिंग है तकरीबन सेवन पॉइंट फोर्टी सिक्स परसेंट की, मतलब ये होल्डिंग अपने आप में काफ़ी बड़ी वाली यहाँ पे मानी जाएगी। इसके अलावा बात करें यहाँ पे आगे एफ एस के नंबर्स की, तो आप देख सकते हो एफ एस का नंबर्स आपको देखने को मिलेगा तकरीबन हंड्रेड का, मतलब सौ एफ एस ने इस स्टॉक में होल्डिंग बना कर रखी है और इनकी होल्डिंग भी काफ़ी बड़ी वाली निकल कर आती है तकरीबन साढ़े नौ परसेंट की। तो म्यूचुअल फंड हो या फिर एफ एस हो, दोनों ने इस स्टॉक में काफ़ी बढ़िया प्रकार की होल्डिंग बना कर रखी है, वो भी मार्च दो हज़ार बीस के अपडेटेड शेयर होल्डिंग पैटर्न में। ये भी बात आप प्लीज़ नोट करके चले। प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डिंग की बात करें तो आप देख सकते हो C E S C ventures limited की तकरीबन 53 परसेंट की शानदार holding. Highest public share holder की बात करें तो ज़रा नाम को एकदम ध्यान से पढ़ना, H D F C small cap fund की होल्डिंग है हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर में और इनकी होल्डिंग भी तकरीबन सेवन परसेंट के आसपास की निकल कर आती है। और इंडिविजुअल इन्वेस्टर होल्डिंग की बात करें तो वो निकल कर आती है तकरीबन अठारह पॉइंट सात परसेंट के आसपास की। यानी ओवरऑल बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो नो डाउट दोस्तों पैटर्न तो बहुत ही बढ़िया, काफ़ी स्ट्रॉन्ग आपको देखने को मिल रहा है, जो आने वाले क्वार्टर्स में आपको और भी इंप्रूव होता हुआ जरूर देखने को मिल सकता है। तो देखिए कंपनी के सारे के सारे डिटेल्स मैंने आपके सामने रखे, अभी के Quarter के नतीजे नहीं थे इसलिए मैंने पिछले Quarter के नतीजे भी आपके सामने रखे ताकि आपको ये समझ में आ जाए कंपनी एक लॉस मेकिंग कंपनी तो एटलीस्ट नहीं है, कंपनी काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर रही है। लेकिन मार्च के नतीजे आने दो, उसके बाद Quarter वन के नतीजे आने तक अगर वेट करोगे तो काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि देखिए Quarter वन के नतीजे सभी को पता है काफ़ी खराब भी आपको देखने को मिलने वाले बहुत सारे कंपनियों के। तो जब भी नतीजे खराब आएंगे, बिजनेस नहीं होगा, तो स्टॉक के वैल्यू के ऊपर, स्टॉक के जो नंबर है, स्टॉक का जो प्राइस है, उसके ऊपर भी उसका निगेटिव इंपैक्ट ही आपको देखने को मिलेगा। मतलब सारे स्टॉक आपको काफ़ी अच्छे अट्रैक्टिव वैल्यू में आने वाले समय में देखने को मिलेंगे। तो हो सके तो थोड़ा वेट करें, स्टॉक काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है, तो आप चाहे तो इस स्टॉक के ऊपर भी अपनी नज़र बनाने की कोशिश ज़रूर करें। Video को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।